ये मेरा नींबू का लगभग सवा वर्ष का पेड़ है। ये मैंने पिछले साल सितंबर में लगाए थे और ये पेड़ साई सरबती का है। यहाँ से जो आठ पेड़ हैं इस तरफ, ये साई सरबती के हैं और जो इस तरफ है अगले आठ पेड़ फूले सरबती के हैं। इस पेड़ को आप थोड़ा ध्यान से देखिए और इसके नीचे तक भी देखिए कि कुछ पत्ते पड़े हुए हैं। अगर हम इसकी शाखाओं को ध्यान से देखें तो इसमें कुछ नए पत्ते निकल रहे हैं, ये देखिए, और इसके कुछ पत्ते नीचे गिरे हुए हैं और कुछ पत्ते इसके पीले पड़ रहे हैं। ये देखिए, ये मेरे हाथ में आ गया पत्ता। बाकी पत्ते हरे हैं, लेकिन मुझे देखने से ऐसा लग रहा है कि अगर आप इस नई पत्ती को भी देखो तो ये उतनी हरी नहीं है जितनी होनी चाहिए थी। बड़े ध्यान से देखिए इसको, सारे पेड़ को। क्या हम ये कह सकते हैं कि ये पेड़ स्वस्थ है या इसमें कोई बीमारी है? अगर इसमें कोई बीमारी है या कमी है तो वो क्या है और उसका क्या इलाज है? आज मैं बताने जा रहा हूँ आपको कि डेढ़ वर्ष तक के पौधों में, जो लगभग एक वर्ष से डेढ़ वर्ष के पौधों में इस समय सर्दी शुरू हो चुकी है, अच्छी खासी सर्दी पड़ रही है। आप अपने पौधों का अवलोकन करें और इनमें ये ध्यान रखें कि कहीं ये बीमारी तो नहीं है जो मैं बताने जा रहा हूँ। किसान साथियों, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। देखते रहिए इस वीडियो। अब मैं आपको एक दूसरा पौधा दिखाता हूँ। ये देखिए, ये जो पौधा है ये कितना हरा भरा है। इसमें जो नीचे पत्तियां हैं वो भी बहुत कम हैं और आप ये ध्यान से देखिए कि ये जो ये नई पत्तियां निकल रही हैं ये भी हरी हैं। इसके हम किस निष्कर्ष पर निकलते हैं, आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए और अंत तक देखिए और फिर वही इलाज करिए तो आपके पौधे स्वस्थ होंगे। सर्दियों के मौसम में जो पुराने पत्ते होते हैं तो वो पत्ते जो पक जाते हैं वो गिरने आवश्यक हैं और वो गिरते भी हैं, लेकिन इसका अर्थ यह नहीं होना चाहिए कि सारे ही पत्ते गिर जाएं। जिस प्रकार शरीर पे, सिर पर से एक दो बाल गिरता है कोई बात नहीं, लेकिन ऐसा ना हो कि आप थोड़े दिन में गंजे ही हो जाएं। तो ये ध्यान रखना है और ये भी ध्यान रखना है कि कहीं इसमें कोई टहनी सूखी हुई तो नहीं है। जैसे लास्ट की, जैसे ये टहनी देखिए, ये टहनी इसमें सूखी हुई है। अगर इस प्रकार की सूखी हुई एक आधी टहनी है तो कोई बात नहीं, एक इसमें ये भी टहनी है, ये भी कोई इतना चिंता का विषय नहीं है, लेकिन अधिक मात्रा में टहनियाँ सूखी हुई नहीं होनी चाहिए। अगर उसके पत्ते गिर रहे हैं, पीले हैं और उसमें हरे पत्तों का सृजन कम हो गया है तो समझ लीजिए आपके पौधे में हल्की सी phytophthora शुरू हो चुका है और उसकी बीमारी हो चुकी है।
अब आपको मैं एक पौधा और दिखाता हूँ। इसमें एक दो ही सूखी हुई टहनियाँ हैं और इतने पत्ते नहीं हैं कि ज़्यादा गिर जाएं, लेकिन फिर भी मुझे ये लग रहा है कि आप मेरी पूरी लाइन को देखो इस तरफ जो है ना, कि इन पौधों में थोड़ी शुरुआत हो चुकी है और मुझे थोड़ा इनका ध्यान रखना चाहिए। चलिए मैं अब आपको बताता हूं कि इनमें आपको क्या करना है। किसान साथियों, एक तो ये ध्यान रखना कि आपको पूरी सर्दियों इनमें हल्की नमी बनाकर रखनी है। जैसे मैंने ड्रिप लगा रखी है और देखिए धीरे धीरे पानी जा रहा है। पौधे के तने के पास पानी नहीं होना चाहिए। इसके बाद आप इसमें क्या करें, एक दवाई आती है रिडोमिल गोल्ड। रिडोमिल गोल्ड ढाई ग्राम प्रति लीटर लीजिए और इसमें ड्रिंचिंग कर दीजिए और इसके कुछ दिन बाद, लगभग 10 दिन बाद, इसमें एक एन पी के उन्नीस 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 पाँच ग्राम प्रति लीटर और चिलेटेड जिंक दो ग्राम प्रति लीटर का स्प्रे करना। तो आप देखेंगे कि 20 दिन बाद आपके पौधे ठीक हो जाएंगे। आपने क्या किया, कौन सी तारीख को किया, अब की फ़ोटो ले लीजिए और बाद की फ़ोटो फिर मुझे दिखा सकते हैं और आप देखेंगे पौधे। ये होता है, कभी-कभी होता है कि किसी भी कारणवश निराई करते हुए उसमें खुरपा लग गया हो, जड़ में कोई घाव हो गया हो, तो इस तरह की बीमारियां हो जाती। चूँकि हमने देखो इसमें दो बार सफाई कराई है, तो इससे हो सकता है, इसमें ज़्यादा घबराने की कोई बात नहीं है। लेकिन आप पौधों का अवलोकन करें और ये कर देंगे, चाहे आपके दस ही परसेंट पौधे ऐसे हों तो सभी पौधों में कर दीजिए और स्वस्थ रहेंगे। किसान साथियों, ये मैंने बताई है, मेरे पास आजकल बहुत मैसेज आते हैं कि मेरे पौधे में पत्ते गिर रहे हैं। वो दो ही कारण से गिरते हैं कि या तो आपने पानी बहुत अधिक दे रखा है, इतना पानी मत दीजिए कि उसमें पड़ा रहे, और या जड़ में जड़ गलन हो जाती है जो phytophthora शुरू होने के लक्षण हैं, और उससे पौधा पत्ते गेंद छोड़ने लगता है और डंडियाँ सूखने लगती हैं। इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।